हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि फिलेट वेल्ड का welding Ka Weight कैसे कैलकुलेट करेंगे। किसी भी स्ट्रक्चर में अगर आप फिलेट वेल्डिंग कर रहे हैं, 10 मीटर, 20 मीटर, 100 मीटर, 50 मीटर, 1000 मीटर, तो कितना भी आप लेंथ में कर रहे हो, मैं उसका आपको कैलकुलेशन बताऊंगा फिलेट वेल्ड का कि आखिर जो वेल्डिंग हुआ है उसका वेट कितना है। इसके अलावा अगर आप Submerged Arc Welding के बारे में भी जानना चाहते हैं तो उसके ऊपर भी वीडियो है और वो भी फील्ड से है। लाइव आप देख सकते हैं कि Submerged Arc Welding क्या होता है, उसके बारे में पूरा डिटेल मैंने बताया वहां पर और फील्ड से आपको दिखाया है कि आखिर Submerged Arc Welding क्या होता है। और इस वीडियो में पूरा कैलकुलेशन एक example के साथ मैं आपको बताऊंगा पूरा कैलकुलेशन करके कि आखिर कैसे कैलकुलेशन करना है।
अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम इसी तरह से अच्छे अच्छे वीडियोस अपलोड करते रहते हैं और कैलकुलेशन से रिलेटेड इंडस्ट्रियल वीडियोस अपलोड करते रहते हैं, फील्ड से रिलेटेड वीडियोस अपलोड करते रहते हैं। तो चलिए बने रहिए अंत तक, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये दो प्लेट है, आप देख सकते हैं यहाँ पर, और इनमें जो वेल्डिंग है यहाँ पे हैश से जिसको शो किया गया है, जो ट्रायंगुलर शेप में है, वो आपका वेल्डिंग मटेरियल है। अगर हम उसको एक साइड से देखें तो इस टाइप का ट्रायंगुलर शेप आपको मिलेगा। यहाँ दोनों साइड एच लिखा हुआ है क्योंकि दोनों इक्वल। तो फ्रेंड्स अब कैलकुलेशन स्टार्ट करते हैं। तो ये डायग्राम मैंने बना लिया है और यहाँ पर से हम चालू करेंगे। हाँ, तो ये डायग्राम है, ये वाला पोर्शन वेल्डिंग है। अब हमको इसका सिंपल कॉन्सेप्ट पहले बता दे रहा हूँ कि हम क्या करेंगे। तो हमको सबसे पहले देखिए डेंसिटी का formula होता है, density is equal to mass by volume, है ना। अब हमको क्या निकालना है, मास निकालना है। तो मास को इधर रखेंगे और वॉल्यूम को उधर भेज देंगे, तो ये क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी कि मास निकल जाएगा डेंसिटी और वॉल्यूम के मल्टीप्लाई करने से। अब वॉल्यूम कैसे निकलेगा, तो उसके लिए हम ये ट्रायंगल वाला एरिया निकालेंगे। ट्रायंगल का एरिया कितना है, प्लस उसको लेंथ से मल्टीप्लाई कर देंगे, लेंथ से, तो हमारा वॉल्यूम आ जाएगा, है ना। तो यहाँ पर हमने मान लिया है कि ये ट्रायंगल है, इसका हाइट जो है वो भी 10 एम एम है और यहाँ पर जो लेंथ है वो भी 10 एम एम है, ये वाला लेंथ और हाइट मिल गया। अब हम formula लगा देंगे एरिया का। तो एरिया का formula होता है one by two length into breadth. यहाँ पर आप देख सकते हैं लेंथ इंटू हाइट या लेंथ इंटू ब्रीथ भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पर हमने लेंथ और हाइट जो हमारा है वो 10-10 एम एम है, दोनों साइड 10 एम एम है। तो मैंने यहाँ पे कैलकुलेशन आसान हो इसलिए सेंटीमीटर में लिया है यहाँ पर हर चीज़ को। तो 10 एम एम यानी होता है 1 सेंटीमीटर, तो ये हो गया one by two multiply by one multiply by one. तो यहाँ पर आ रहा है one by two centimetre square area आ रहा है, इसका एरिया आ रहा है यहाँ पर का one centimetre, sorry one by two centimetre square. अब मेरे को निकालना है वॉल्यूम। तो वॉल्यूम कितने में निकालूंगा मैं, मैं मान लेता हूँ 1 मीटर वेल्डिंग का पहले वॉल्यूम निकाल लेता हूँ। तो 1 मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, 100 सेंटीमीटर। यहाँ पर जो एरिया आया है अब उसको मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा।
ये है मेरा एक मीटर लेंथ के लिए मैं निकाल रहा हूँ। तो वन बाय टू क्या आया था मेरा, सेंटीमीटर स्क्वायर एरिया आया था, उसको मैं हंड्रेड सेंटीमीटर से मल्टीप्लाई कर दे रहा हूँ क्योंकि hundred centimetre is equal to one metre. तो ये आ गया फिफ्टी सेंटीमीटर क्यूब, यानी कि एक मीटर का अगर मैं फिलेट वेल्डिंग करता हूँ तो उसका वॉल्यूम जो होगा वो कितना होगा, फिफ्टी सेंटीमीटर क्यूब होगा। अगर दस दस एम एम दोनों साइड है तो वेल्डिंग का, तो फिफ्टी सेंटीमीटर क्यूब वॉल्यूम आ गया एक मीटर का। अब मैं उस formula में पुट कर दूंगा, है ना। तो formula क्या था मास का, डेंसिटी मल्टीप्लाई बाय वॉल्यूम। तो डेंसिटी हम मान लेते हैं यहाँ पे एम एस, एम एस का वेल्डिंग रॉड है seven point eight gram पर सेंटीमीटर क्यूब, ये एम एस माइल्ड स्टील की डेंसिटी होती है। तो seven point eight multiply by volume fifty centimetre cube. तो आप देख सकते हैं ये सेंटीमीटर और ये सेंटीमीटर यहाँ से कैंसिल हो जाएगा, तो फाइनली जो आंसर आएगा वो ग्राम में आएगा। कितना ग्राम आ रहा है, थ्री नाइन्टी ग्राम। तो थ्री नाइन्टी ग्राम जो है एक मीटर फिलेट वेल्डिंग का वेट है। अब मेरे पास मान लीजिए मेरे को पूरा रनिंग मीटर कैलकुलेट कर लेता हूं मैं, पचास मीटर में वेल्डिंग हुआ है, फिलेट वेल्डिंग हुआ है। अब पचास मीटर का जो हुआ है उसको क्या करेंगे, पचास मीटर को मल्टीप्लाई कर देंगे हम किससे, जो हमारे एक मीटर का आया है। तो थ्री नाइन्टी यहाँ पर है, थ्री नाइन्टी मल्टीप्लाई बाय फिफ्टी, तो ये आ गया आपका one nine nineteen thousand five hundred gram, यानी कि उन्नीस हज़ार पाँच सौ ग्राम। अब इसको केजी में मैं अगर कन्वर्ट करूंगा तो ये हो जाएगा आपका नाइनटीन पॉइंट फाइव केजी। यानी कि अगर आप पचास मीटर फिलेट वेल्डिंग करेंगे जिसका बेस और हाइट जो दोनों साइड का दस दस एम एम रहेगा, तो उसका वेल्डिंग का जो वेट रहेगा वो रहेगा आपका नाइनटीन पॉइंट फाइव के जी पचास मीटर का, और एक मीटर का कितना रहेगा, थ्री नाइन्टी ग्राम। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं इससे आपको समझ आ गया होगा कि आखिर आप फिलेट वेल्ड का वेट कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।